Hello everyone and welcome back again to another fish video fast talk. I hope you all are doing absolutely fine. तो guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको multiple job opportunities के बारे में and intensive opportunities के बारे में बताने वालों. तो जोब रोल ज़ा जाती ही वह जाती ही, IBM की तरफ से, Publicis Sapiens के तरफ से, Red Hat के तरफ से. तो सभी के बारे में मैं आपको सभी चीज़ें बताने वालों. क्या क्या roles and responsibilities है, क्या job description है, क्या क्या eligibility criteria है, कौन कर उसमें apply कर सकते हैं, किस तरह से आपको apply करना है, सभी चीज़ें मैं आपको step by step बताने वालों आज की इस वीडियो में. तो वीडियो को enter के जरूर देखें दोस्तों and जिसमें आप eligible हो, उसमें apply करना ना भूलें. तो जैसे के आप screen पर देख सकते हो, मेरे चैनल पर आपको various off-campus drive and internship opportunities and work from home opportunities देखने मिल जाते हैं. तो आप चैनल को subscribe कर दीजे, bell icon को press कर दीजे, ताकि आपको हर latest वीडियो की update मि जाए. अब आज जाते हैं, हमारे meet topic पर बात कर लेते हैं, सबसे पहले IBM के off-campus opportunity के बारे में. तो देख सकते हो, IBM hiring for system engineers. तो दोस्तों यहाँ पर सीधे से हम eligibility criteria के उपर पढ़ते हैं, तो अगर आप BEP Tech, MBM Tech या तो MCA के students हो, तो आप इसमें apply कर सकते हो, candidate should have score minimum 60% और 6 GPA, calculation of qualifying marks equals to sum total of marks obtained divided by sum total of maximum marks obtained all subjects. तो दोस्तों यहाँ पर आपको CGP कैसे find out करना है, वो बोला है, लेकिन आपका 60% से जाधा होना चाहिए minimum score. यह दिखने मिल जाते हैं, और year of passing दिखने मिल जाते हैं, 2018, 19 and 20. तो अगर आप 2018, 19, 20, 20 pass out batch से हो, अगर आपने BEP Tech, MBM Tech या तो MCA किया है, त आप इसमें apply कर सकते हो, और 60% से जाधा होने चाहिए आपके marks, यह LGBT criteria में आपको देखने मिल जाता है, अब देख लेते हैं, form में आपको क्या क्या एंटर करना है, full name, enter करना है, फिर email address आपको enter करना, आपको mobile number, फिर आपका highest qualification जो है, आप सेलेक कर सकते हो, अगर आपने BEP Tech किया है, तो जो highest qualification है, वो सेलेक कर देना है, फिर आपको brand select कर देना, आपने concept brand से किया है, दोस्तों तो वो आप सेलेक कर सकते हो, फिर highest qualification percentage और CGPA, आपको अपने CGPA या तो percentage add करना है, number of backlogs आपको add करना है, कि आपको कोई backlog था, क्या हो add कर देना है, फिर आप कौन से city से belong करते जेंडर select करना है, आपको year of pass out select कर देना है, आप currently work कर रहे हो या नहीं कर रहे हो, वो select कर देना है, फिर आप relocate होने के लिए willing हो या नहीं हो, अगर आपको किसी place पे job दी जाती है, जैसे बैंगलोर पे दी जाती है, मुमाई में दी जाती है, देली में जाती है, पूने में भी दी जाती है, तो आप relocate हो पाऊंगे या नहीं हो पाऊंगे, यह जीस आपको select कर देना है, तो यहाँ पे आपको yes कर देना है, फिर current organization name, तो अगर आप कही job करते हो, तो उस particular organization का name add कर देना है, आपको current city से कितना मिलता है, वो add कर देना है, और notice period add करके apply कर देना है, तो दोस्तो 2020 graduate हो, आप तो आप इसमे apply कर सकते हो, अब यहाँ पे आपको दिखने मिल जाता है, junior associate technology का, यहाँ पे आपको job role दिखने मिल जाता है, eligibility बता दिया, मैंने आपको 2020 graduates और degree के बाद कर ली जाए, तो वी पीटेक श्टूट्स इसमें apply कर सकते हो, यहाँ पे आपको streams दे जीदे आती है, दोस्तों, अगर आप computer science, electronics and communication, information technology, mathematics and computing, या तो software engineering stream से विलोंग करते हो, अगर आप ले वी पी टेक किया है, and 2020 password बैच चो, तो आप इसमें apply कर सकते हो, यहाँ पे देख सकते हो, आप CGP, 6.5 CGP, या तो उससे above ही इसमें apply कर सकते हो, compensation देखने मिल जाता है, है, जिससे आप apply करना चाहते हो, अपने email ID select कर लेना है, यहाँ आपको fully match करना है, email address add करना है, gender select करना है, contact number, institute name, आपके college का नहीं match करना है, आपका graduation year select करना है, दोस्तों, graduation degree select करना है, आपकी graduation stream select करना है, फिर what is the source of your application, तो आपको इसके बारे में कैसे पता चला, आप कोई option select कर सकते हो, your current location, तो आपको CT अपनी mention करना है, final CGP out of 10, तो आपको CGP था, average CGP था, वो आपको add कर देना है, फिर आपके LinkedIn profile की link यहाँ पर आपको share करना नेसेसरी है, उसके पास अपने यहाँ पर resume upload कर देना है, अगर आपके पास any, अगर आपके पास कोई offer है, in hand तो वो select कर देना, अगर है तो yes कर सकते हो, अगर नहीं है तो next click कर सकते हो, इस तरह से आपको सभी चीज़े add करके, इस particular job role के लिए apply करना है, अब third जो job आचाती ही, बहुत जाती है, red hat job के तरफ से, तो आप देख सकते हो, we are red hat and we are hiring, तो यहाँ पर red hat के हैं आपको job opportunity देखने मिल जात है, experience with programming language like python, तो दोस्तों अगर आपके पास python का programming language का experience है, तो एक बहुत ही बड़ा plus point दिखने मिल जाता है, ability to troubleshoot software problem and analyze software behavior, तो यह चीज़ भी आपको धान में रखना है, highly motivated with the ability to work in a fast moving technical environment, दोस्तो fast moving technical environment में आप highly motivated होना चाहिए, keen interest in open source software development, तो open source software development में आपका interest होना चाहिए, good interpersonal skill with focus on collaboration, excellent return and verbal communication skill, तो communication skill भी आपके strong होनी चाहिए, तो यह सभी आपको चीज़े देखने है, मिल जाती है, अब job responsibilities की बात कर लिए चाहिए, contribute to software and test development for our open source red hat open stack cloud solution, यह चीज़ देखने मिल जाती है, program in python in the gland substring project, perform test driven development using variety of dev tools and scripting language, यह सभी चीज़े देखने है, मिल जाती है, red hat company की सभी details देखने मिल जाती है, और यहाँ पर आपको apply button देखने मिल जाता है, तो सभी चीज़े आप देख सकतो है, यहाँ पर सभी चीज़े मैंने explain कर दिये, तीनों ही job role के क्या eligibility criteria है, roles and responsibility है, और apply कैसे करना है, वो भी चीज़े में आपको mention कर दिया हूँ, तो आप जि लात क theo फीज़े में झाली घर सकता है, पूल प्रwhenहें दिया है, यहाँ आपको जो तेस kid में में आपको यहाँ